हेलो गाइस, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आज का हमारा टॉपिक है कि सिंदूर लगाते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सिंदूर हर महिला का अहम श्रृंगार होता है। महिलाएँ पति की लंबी उम्र की कामना के लिए सिंदूर लगाती हैं, लेकिन सिंदूर लगाने के कुछ खास नियम भी होते हैं जो महिलाओं को नहीं पता होती है या जाने अनजाने हम उन गलतियाँ कर देते हैं, जिसका असर उनके दाम्पत्य जीवन पर पड़ता है। सिंदूर के नियमों को अनदेखी पति पत्नी दोनों के लिए परेशानियों की वजह बनती है। आइए जानते हैं सिंदूर के कुछ नियम। उसे जानने से पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर छोड़िएगा। तो आइए जानते हैं सिंदूर लगाने का पहला नियम। उधार मांग कर ना लगाएँ सिंदूर। किसी दूसरी महिला के सिंदूर से भूल कर भी अपनी मांग ना भरें। इससे पति को आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही अपना सिंदूर भी किसी को ना दें। मान्यता है कि इससे पति का सौभाग्य दुर्भाग्य में बदल सकता है। तो महिलाएँ ध्यान में रखें कि सिंदूर उधार मांगकर कभी ना लगाएँ और ना ही अपना सिंदूर किसी दूसरे को दें। दूसरा नियम, सिंदूर को बालों में नहीं छिपाना चाहिए। सिंदूर लगाने के बाद इसे बालों में बिल्कुल नहीं छिपाना चाहिए। साथ ही सिंदूर हमेशा मांग के बीचों बीच ही लगाएँ। शास्त्रों के अनुसार मांग में सिंदूर ना दिखाई देने पर पति के मान सम्मान भी नहीं मिलती है। वहीं पति को जीवन में असफलताओं का सामना करना पड़ सकता है। इससे पति पत्नी के रिश्ते में तनाव पैदा होता है। तीसरा नियम, बाल धोने के तुरंत बाद सिंदूर ना लगाएँ। शास्त्रों के अनुसार बाल धोने के तुरंत बाद सिंदूर नहीं लगाना चाहिए। बाल धोने के तुरंत बाद सिंदूर लगाने से हर वक्त मन में दुविधा और बुरे विचार पनपने लगते हैं। साथ ही पति को धन हानि भी झेलनी पड़ सकती है। नंबर चार, सिंदूर हमेशा मांग के बीचों बीच लगाएँ। हर महिला को सिंदूर हमेशा मांग के बीचों बीच ही लगाना चाहिए। यह प्राचीन काल से ही मस्तक के ऐसे बिंदु पर लगाया जाता है जो अधिकांश शारीरिक कार्यों को नियंत्रित करता है। ऐसा माना जाता है कि सुहागिन स्त्रियों को किसी भी पूजा पाठ में और शुभ अशुभ अवसरों पर मांग में सिंदूर अवश्य लगाना चाहिए। माना जाता है माना माता सीता भी भगवान राम को लंबी उम्र के लिए लगाती थी।